दो बांके भगवती चरण वर्माजी के द्वारा लिखित एक कहानी आपके सभी के सामने रस्तुत है शायद ही कोई ऐसा अभागा हो जिसने लखनव का नाम ना सुना हो और युक्त प्रांत में ही नहीं बलकि सारे हिंदुस्तान में और मैं तो यहां तक कहने को तयार हूँ कि सारी दुनिया में लखनव की शोहरत है लखनव के सफेदा आम, लखनव के खरबूजे, लखनव की रिवडियां ये सब ऐसी चीज़े हैं जिने लखनव से लोटते समय सौगात के तौर पर साथ ले जाया करते हैं लेकिन कुछ ऐसी भी चीज़े हैं जो साथ नहीं ले जाई जा सकती और उनमें लखनव की जिन्दा दिली और लखनव की नफासत विशेश रूप से आती हैं ये तो वे चीज़े हैं जिने देशी और परदेशी सब ही जान सकते हैं पर कुछ ऐसी चीज़े भी हैं जिने कुछ लखनव वाले तक नहीं जानते और अगर पर्देसियों को इनका पता लग जाए तो समझ ये कि इन पर्देसियों के भाग खुल गए इन्ही विशेश चीजों में आते हैं लखनव के मांके मांके शब्द हिंदी का है या उर्दू का यह विवादगरस्ट विशय हो सकता है और हिंदी वालों का कहना है इन हिंदी वालों में मैं भी हूँ कि यह शब्द संस्कृत के बंकिम शब्द से निकला है और यह मानना बढ़ेगा कि जहां बंकिम शब्द में कुछ गंभीरता है कभी कभी कुछ तीखापन जलकने लगता है वहां बांके शब्द में एक अजीब बांकापन है अगर जवान बांका तिर्शा ना हुआ तो आप निश्चे समझ लें कि उसकी जवानी की कोई सार्थत्ता नहीं अगर चित्वन बांकी नहीं तो आँख का फोर लेना अच्छा है बांकी अदा और बांकी जाकी के बिना जिन्दगी सूनी हो जाए मेरे ख्याल से अगर दुनिया से बांका शब्द उठ जाए तो कुछ दिल चले लोग खुदकुशी करने पर आमादा हो जाएंगे और इसलिए मैं तो यहां तक कहूंगा कि लखनव बांका शहर है और इस बांके शहर में कुछ बांके रहते हैं जिनमें गजब का बांकापन है यहां पर आप लोग शायद जला कर यह पूछेंगे मैं यह बांके है? है क्या बला? कहते क्यों नहीं? और मैं उत्तर दूँगा कि आप में सबर नहीं अगर उन बाकों में एक बाकी भूमिका नहीं हुई तो फिर कहानी किस तरह बाकी हो सकती है हाँ तो लखनव में रईस हैं, तवाइफे हैं और इन दोनों के साथ शहुदे भी हैं बकॉल लखनव वालों के ये शहुदे ऐसे वैसे नहीं है ये लखनव की नाक है लखनव की सारी बहदुरी के ये ठीकेदार है और जान ले लेने या दे देने पर आमादा रहते हैं अगर लखनव से ये शहुदे हटा दिये जाएं तो लोगों का ये कहना अजी लखनव तो जनानों का शहर है सुला आने सच्छा उतर जाए जनाब इनी शौदों के सरगनों को लखनव वाले बांके कहते हैं शाम के वक्त तहमत पहने हुए और कसरती बदन पर जालीदार बन्यान पहने उसके उपर बूटेदार चिकन का कुर्टा डाटे हुए जब ये निकलते हैं तब लोग बाग बड़ी हसरत्स की निगाहों से इन्हें देखते हैं उस वक्त इनके पटेदार बालों में करीब आधवाव चमिली का तील पड़ा रहता है कान में इत्र की अंगिनती फुर्या खुसी रहती है और एक बिले का गजरा गले में तथा एक हाथ की कलाई पर रहता है फिर भी अकेले ये नहीं निकलते हैं इनके साथ शागिर्द शौदों का जुलूज रहता है एक से एक बोलियां बोलते हुए फप्तियां कसते हुए और शोखियां हाकते हुए उन्हें देखने के लिए एक हजोम मुमर पड़ता है तो उस दिन मुझे अमीनाबाद से नकास जाना था पास में पैसे कम थे इसलिए जब एक नवाब साहब ने आवाज दी नकास तो मैं उचक कर उनके एक्के पर बैठ गया यहां यह बतला देना बेजाना होगा कि लखनव के एक्के वालों में तीन चौथा ही शाही कामदान के हैं और यही उनकी बदकिसमती है कि उनका वसी का बंद या कम कर दिया गया और उन्हें एक्का हांकना पढ़ रहा है एक्का नकास की तरफ चला और मैंने मिया एक्के वाले से कहा कहिए नवाब साहब खाने पीने भर कातों पैदा कर लेते हो इस सवाल का पूछा जाना था कि नवाब साहब के उद्गारों का बांध तूट पड़ा बड़े करणसुर में बोले क्या बतलाओं हुजूर अपनी क्या हालात है कह नहीं सकता खुदा जो कुछ दिखलाए देखूंगा एक दिन थे जब हम लोगों के बुजर्ग हुकूमत करते थे एशो अराम की जिन्दगी बसर करते थे लेकिन आज आज हम उन्हीं की उलादों को बूखे मरने की नौबत आ गई और हुजूर अब पेशे में कुछ रह नहीं गया पहले तो तांगे चले जी को समझाया बुजाया मैं अपनी अपनी किसमत मैं भी तांगा ले लूँगा यह तो वक्त की बात है मुझे भी फायदा होगा लेकिन क्या बताओं हुजूर हाला दिनो दिन बिगडते ही जा रहे है अब देखिए मोटरों पे मोटरें चल रही है भला बताईए हुजूर जो सुख इक्के की सवारी में है वह भला तांगे और मोटर में मिलने का तांगे में पालती मार कर आराम से बैख नहीं सकते जाते उत्तर की तरफ है और मुद अखन की तरफ रहता है अजी साहब हिंदूों में मुर्दा उल्टे सिर ले जाया जाता है लेकिन तांगे में लोग जिन्दा ही उल्टे सिर चलते है जरा गोर फरमाईए ये मोटरें शैतान की तरह चलती है वह भला की धूल उड़ाती है कि इनसान अंधा ही हो जाए मैं तो कहता हूँ कि बिना जानवर के आप चलने वाली सवारी से दूर ही रहना उसमें शैतान का फेर है शैतान का इकके वाले नवाब और ना जाने क्या क्या कहते अगर वे या अली के नारे से चौक न उठते सामने क्या देखते हैं कि एक आलम उमढ रहा है एक का रकाब गंज के पुल के पास पहुंचकर रुक गया एक अजीब समा था रकाब गंज के पुल के दोनों तरफ करीब 15,000 की भिड़ थी लेकिन पुल पर एक आदमी नहीं पुल के एक किनारे करीब 25 शोहदे लाठी लिये हुए खड़े थे और दूसरे किनारे भी उतने ही एक खासवार और थी वहाँ पर कि पुल के एक सिरे पर सड़क के बीचो बीच एक चारपाई रखी थी और दूसरे सिरे पर भी सड़क के बीचो बीच दूसरी बीच बीच में रुक रुक कर दोनों और से या अली के नारे लग रहे थे मैंने इक्के वाले से पूछा क्यों मिया क्या मामला है मिया इक्के वाले ने एक तमाशाई से पूछ कर बतलाया हुजूर आज दो बांकों में लड़ाई होने वाली है उसी लड़ाई को देखने के लिए यहां भी डिकठी है मैंने फिर पूछा यह क्यों मैं इक्के वाले ने जवाब दिया हुजूर, पुल के इस पार के शोहदों का सरगना एक बांका है और उस पार के शोहदों का सरगना दूसरा बांका कल इस पार के एक शोहदे से पुल के उस पार के दूसरे शोहदे का कुछ जगड़ा हो गया और उस जगड़े में कुछ मार पीठ हो गई इस फिसाद पर दोनों बांकों में कुछ कहा सुनी होई और उस कहा सुनी में ही मैगान बद दिया गया अरे हुजूर इन बांकों की लड़ाई कोई ऐसी वैसी थोड़ी ही होगी इसमें खून बहेगा और लड़ाई तब तक खत्म ना होगी तब तक की एक बांका खत्म ना हो जाए आज तो एक आज लाश गिरेगी ये चार पाईया उन बांकों की लाश उठाने आई है दोनों बांके अपने बीवी बच्चों से रुकसत लेकर और कर्बला के लिए तयार होकर आवेंगे इसी समय दोनों और से या अली की एक बहुत बुलंद आवाज उची मैंने देखा कि पुल की दोनों तरफ हाथ में लाठी लिए हुए बांके आ रहे हैं तमाशाईयों में एक सकता सा छा गया सब लोग चुप हो गए पुल के इस पारवाले बांके ने कड़क कर दूसरे पारवाले बांके से कहा उस्ताद और दूसरे पारवाले बांके ने कड़क कर उत्तर दिया उस्ताद पुल के इस पारवाले बांके ने कहा उस्ताद आज खून हो जाएगा खून पुल के इस पारवाले बांके ने कहा उस्ताद आज लाशें गिर जाएंगी लाशें चारो और एक पहरा सन्नाटा फैला था जो लोगों के दिल धड़क रहे थे भीड बरती ही जा रही थी पुल के इस पारवाले बांके ने लाठी का एक हाथ घुमा कर एक कदम बढ़ते हुए कहा तो फिर उस्ताद होशियार पुल के इस पारवाले बांके के शागिर्दों ने गगन बेदी स्वर में नारा लगाया या अली पुल के उस पारवाले बांके ने लाठी का एक हाथ घुमा कर एक कदम बढ़ते हुए कहा तो फिर उस्ताद संभलना फुल के उस पारवाले बांके के शागिर्दों ने गगन भेदी स्वर में नारा लगाया या अली दोनों तरफ के दोनों बांके कदम बाकदम लाठी के हाथ दिखलाते हुए तथा एक दूसरे को ललकारते हुए आगे बढ़ रहे थे दोनों तरफ के बांकों के शागिर्द हर कदम पर या अली के नारे लगा रहे थे और दोनों तरफ के तमाशाईयों के हृदय, उत्सुक्ता, कौलूहल तथा बांकों की वीरता के प्रदर्शन के कारण धड़क रहे थे पुल के बीचों बीच एक दूसरे से दो कदम की दूरी पर दोनों बांके रुके दोनों ने एक दूसरे को थोड़ी गौर से देखा और फिर दोनों बांकों की लाठिया उठी और दाहिने हाथ से बाहे आत में चली गई इस पारवाले बांके ने कहा फिर उस्ताद उस पारवाले बांके ने कहा फिर उस्ताद इस पारवाले बांके ने अपना हाथ उठाया और उस पारवाले बांके ने अपने हाथ को फिर बढ़ाया और दोनों के पंजे गुथ गए दोनों बांकों के शागिर्दों ने नारा लगाया या अली फिर क्या था दोनों बांके जोर लगा रहे थे पंजा तस से मस नहीं हो रहा था दस मिनट तक तमाश बीन सक्ते में हालात में खड़े रहे इतने में इस पारवाले बांके ने कहा उस्ताद गजब के कस हैं उस पारवाले बांके ने कहा उस्ताद बला का जोड है इस पारवाले बांके ने कहा उस्ताद अभी तक मैंने समझा था कि मेरे मुकाबले का लखनव में कोई दूसरा नहीं है उस पारवाले बांके वाले ने कहा उस्ताद आज तक कहीं जाकर मुझे अपनी जोड का जवा मर्द मिला है इस पार वाले बांके ने कहा उस्ताद तबियत नहीं होती कि तुम्हारे जैसे बहद्दुर आदमी का खुन करो उस पारवाले बांके ने कहा उस्ताद तबियत नहीं होती कि तुम्हारे जैसे शेर दिल आदमी की लाश किराओ थोड़ी देर के लिए दोनों मौन हो गए पंजा गुथा हुआ टस से मस नहीं हो रहे थे इस पारवाले बांके ने कहा उस्ताद जगडा किस बात का है उस पारवाले बांके ने कहा उस्ताद यही सवाल मेरे सामने भी है इस पारवाले बांके ने कहा उस्ताद पुल के इस तरफ के हिस्से का मालिक मैं उस पारवाले बांके ने कहा उस्ताद पुल के इस तरफ के हिस्से का मालिक मैं और दोनों ने एक साथ कहा पुल के दूसरी तरफ से ना हमें कोई मतलब है ना हमारे शागिर्दों को दोनों के हाट ढीले पड़ गए दोनों ने एक दूसरे को सलाम किया और फिर दोनों घूम पड़े छाती फुलाए हुए दोनों बांके अपने शागिर्दों से आ मिले बिजली की तरहे ये खबर फैल गई कि दोनों बराबर की जोड छूटे और उनमें सुलहे हो गई इक्के वाले को पैसे दे कर मैं वहां से पैदल ही लोट पड़ा क्योंकि देर हो जाने के कारण नकास जाना बेकार था इस पार वाला मांका अपने शागिर्दों से घ्रा चला जा रहा था शागिर्द कह रहे थे उस्ताद इस वक्त बड़ी समस्दारी से काम लिया वरना आस तो लाशें गिर जातीं लाशें उस्ताद हम सब के सब अपनी जान दे देते लेकिन उस्ताद गजब के कस है इतने में किसी ने बांके से कहा मुला सुवांग खूब भरे हो बांके ने देखा कि एक लंबा और तगड़ा देहाती जिसके हाथ में एक भारी सा लठ है सामने खड़ा मुस्कुरा रहा है उस वक्त बांके खून का घूट पी कर रहे गए उन्होंने सोचा भला उस्ताद की मौजूदगी में उन्हें हाथ उठाने का कोई हक भी है ये थी कहानी दो बांके नमस्कार उन्हें हाथ